Hello friend, welcome to your class. आज के क्लास में देखेंगे कि आप लोग जो भारतीय डाक विभाग का फॉर्म फिल किए थे और आप सभी ने फर्स्ट मेरिट लिस्ट में भी देखें कि इस बार की कटऑफ की बात करें तो फर्स्ट मेरिट लिस्ट में 99% और 100% कटऑफ रहा। और बताएंगे कि सेकेंड मेरिट लिस्ट कब तक में आएंगे और सेकेंड मेरिट लिस्ट में कितने कटऑफ रहने वाला है आप लोगों के लिए। तो चलिए वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहें। तो आज ही का डेट है कि जो कि बहुत देख सकते हैं यहाँ पे एक अपडेट निकल के आ रही है और ये जो देख रहे हैं ये अपडेट यहाँ GDS के ऑफिशियल वेबसाइट पे है कि आज लास्ट देखिए लास्ट डेट और shortest candidate for documents verification is related for all circles, यानी कि ये जो है आज का आज और यानी कि 25 और 26 यानी कि कल से आज के बीच में आप लोग डॉक्यूमेंट्स जो है वेरिफिकेशन के लिए जा सकते हैं। लास्ट डेट देख सकते हैं, डिवीजन ऑप्शनल यानी कि है ये 25 से और 26 के बीच आप लोग डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कर सकते हैं। ये लास्ट ऑफ शॉर्टेस्ट लिस्ट जो है कैंडिडेट के लिए ये आप लोग जा सकते हैं डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए। और यानी कि आज लास्ट डेट है 26 तक। और आप लोगों का जो कि GDS के जो महासचिव हैं एस एस महादेवे सर, वो भी अपने फेसबुक अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से साझा किए हैं वीडियो कि आप लोगों का रिजल्ट जो है ये जैसे ही सेकंड यानी कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट का जारी होता है, ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की प्रक्रिया पूर्ण होती है तो वैसे ही आप लोगों का रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे। और जैसे ही रिजल्ट जारी होगा तो सबसे पहले आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से बता दिए जाएंगे। और यदि अभी तक आप लोग इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए। यदि आप लोगों का 70% है तो निश्चित रहिए सेकेंड मेरिट लिस्ट में आप लोगों का नाम आने की पूरी संभावना है, क्योंकि आप लोग इससे पहले के जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट आया उसमें 99 से 100% जिनके थे वही स्टूडेंट को उठाए गए हैं। लेकिन ऐसा कोई बात नहीं था, इनमें बहुत से ऐसे स्टूडेंट थे जिन्होंने अपना मार्क्स गलत भर के अपलोड कर दिए थे, तो वहाँ पे वो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए नहीं पहुँचे हैं। और वहाँ पे बात करें डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए तो 35% 100 में पहुँचे हुए हैं अभी स्टूडेंट फिलहाल। और बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में भाग ही नहीं लिए और जा ही नहीं पाए हैं, और इसके कारण इसी के कारण वहाँ पे बहुत सीट बचे हुए हैं अभी भी। और बात करें तो आप लोगों का 60% सीट अभी भी खाली है और वो 60% सेकेंड मेरिट लिस्ट के स्टूडेंट को उठाए जाएंगे। और इसमें यानी कि बहुत यानी कि आप लोगों का कम कटऑफ रहने वाला है। और चलिए कटऑफ के बारे में भी देख लेते हैं कि इस बार का सेकेंड मेरिट लिस्ट का कटऑफ कितने रहने वाले हैं। तो चलिए वीडियो में आप लोग बने।
चलिए कटऑफ के बारे में देखते हैं। इस बार की कटऑफ की बात करें तो जैसे कि आ, आप लोगों को पहले भी बताएं कि इस बार का कटऑफ बहुत कम रहने वाला है। क्यों? क्योंकि आप लोग देखें कि इस बार जो 99 से 100 परसेंट के बीच रहा और उसमें बहुत से ऐसे स्टूडेंट थे जिन्होंने गलत अपना मार्क्स चढ़ा दिए थे। तो चलिए देखते हैं कि सेकेंड मेरिट लिस्ट में आप लोगों की कटऑफ कितनी रहने वाले हैं। कैटेगरी वाइज सभी का कटऑफ बताएंगे और कोई भी अगर आप लोगों को इससे रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए। तो चलिए देखते हैं। ई डब्ल्यू एस का पचासी से 90 परसेंट के बीच के स्टूडेंट को सिलेक्शन होना है और यू आर यानी जनरल की बात करें अठासी से चौरानवे परसेंट के बीच, ओ बी सी की बात करें तिरासी से अठासी परसेंट के बीच, एस सी की बात करें तो 80 से 88 परसेंट के बीच के स्टूडेंट को लिए जाएंगे और एसटी की बात करें 78 से 85 परसेंट के बीच और पीडब्ल्यूडी की बात करें अड़सठ से बहत्तर परसेंट के बीच। जैसा कि इससे पहले भी आपको बताएं सत्तर परसेंट से जिनके भी मार्क्स हैं तो वो निश्चित रहें और कैटेगरी वाइज भी बता दिए और आप लोगों का इसी बेस पे आप लोग का सेकंड मेरिट लिस्ट जारी किए जाएंगे। और आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा जरूर अपना फीडबैक दें। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप लोग चैनल से जुड़ जाइए और अपने दोस्तों में भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि वह भी सही अपडेट से वंचित ना रह सके। और समय समय पर सही अपडेट के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लें ताकि जैसे ही इस तरह का अपडेट आए सबसे पहले आप लोगों तक पहुँच सके। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय।